हेलो दोस्तो दोस्तो आजकी कहानी का नाम है हमारा आईना एक बार एक बहुत ही खुबसूरत आईना दुखी हो गया क्योंकि उसकी कोई तारीफ नहीं करता था आईने ने सोचा कि कुछ किया जाए उसने अपना रूप बदल लिया जिससे सभी अजीब से दिखने लगे सभी को लगा कि आईना खराब हो गया है कि आईना कभी दुबारा खुश हो पाएगा तो जानने के लिए शुरू करते हैं आजकी कहानी एक था आईना बहुत खुबसूरत सब उसमें खुद को देखते नहारते सचते सवरते और खुश होते पर आईने के तारीफ कोई न करता आ चारा आईना आईने ने सुचा सबको सबक सिखाया जाए तो बस फिर उसने फुला लिया अपना पेट फिर क्या हुआ अब सब के चैरे फूल गए गुबारे जैसे दिखने लगे देखो कैसे गुबारे जैसे दिख रहे हैं आईने ने फिर सेरू बदल लिया इस बर पेट अंदर कर लिया, तो अब सब के चेहरे खंबे जैसे लंबे हो गए, सब एक दूसरे पर हसने लगे, कैसे हसने देखो, आइने ने सोचा अभी और सबक सिखाया जाए, उसने पेट को उंचा नीचा कर लिया, यह देखकर सब हसी से लोट पोट हो गए एक दम, सब ने सोचा कि आइना खराब हो गया है, उसे उतार कर एक कोने में पटक दिया, बिचारा आइना, कई दिनों तक वह वही पड़ा रहा, उस पर धूल चमने लगी, पर आइना बेहर दुखी हो था, क्योंकि उसको एक कोने में पटक दिया था ना, एक दिने कबाडी वला आया, पुराने सम आइना भी उसे दे दिया उन लोगोंने, फिर उसने क्या करा, वह आइने को घर ले आया अपने, उसे दिवार पड़ लगाया, और सब ने उसमें देखा, उसमें खुद को देखते, निहारते, सचते, सवडते और खुश होते, और तो और आइने की तारीव भी करते, अपन